दोस्तों अभी कुछ दिन पहले मैंने iPhone SE 4 जनरेशन से रिलेटेड एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने आपको काफी बड़े-बड़े चेंजेस बताए थे और अभी एक लीक्स और सामने निकल के आ रही है जिसमें कि बताया जा रहा है कि iPhone SE 4 जनरेशन के अंदर हमें काफी बड़े-बड़े जो चेंजेस है वो देखने को मिल सकते हैं। अब वो पांच कौन से अपग्रेड देखने को मिलने वाले हैं आज की इस वीडियो के अंदर हम इसी फोन के ऊपर बात करेंगे। सो वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बिकॉज आप लोग वीडियो देखते हो बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, जो कि आप इस साइड पे देख सकते हो। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे थोड़ा सा सपोर्ट करो, बिकॉज अभी आपकी सपोर्ट की जरूरत है मुझे। तो हम बात करते हैं सबसे पहले अपग्रेड की कि क्या चीजें देखने को मिल सकती है, जिसमें क्या आता है इसका डिजाइन। तो अभी तक आईफोन अगर हम बात करें इसके प्रीवियस वर्जन की आईफोन एसई थर्ड जनरेशन की, तो वो देखने को मिलता था हमें आईफोन 8 की बॉडी के अंदर, यानी कि आईफोन 8 की बॉडी थी, उसके अंदर कुछ नए थोड़े बहुत चेंजेस करके और हमें देखने को मिल जाता था अपग्रेड, जिसके अंदर आपको यहाँ पर एक टच आईडी देखने को मिल जाती थी, छोटी डिस्प्ले, उसी के साथ एलसीडी डिस्प्ले थी, बैटरी छोटी, कैमरा सिंगल, ये सारी चीजें देखने को मिल जाती थी। बट अब जो iPhone SE 4 जनरेशन आने वाला है इसके अंदर बिग अपग्रेड देखने को मिलने वाला है, जो कि हमें आईफोन 14 की तरह इसकी जो बॉडी है वो देखने को मिल जाएगी। अब आईफोन 14 की अगर हम बात करें तो आईफोन 14 की रियर में इसके आपको डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और 6.1 इंच की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि एक ओलेड डिस्प्ले होती है। तो आईफोन एसई जो 4 जनरेशन होने वाला है उसकी अगर हम बात करें तो डिजाइन इस टाइप का आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग डिस्प्ले पे देख पा रहे हो, इस सिंगल कैमरे के साथ देखने को मिल जाएगा और डिजाइन आपको आईफोन 14 की तरह देखने को मिल जाएगा। अब उसी के साथ अगर हम बात करें इस फोन के डिस्प्ले की, जो कि सेकंड अपग्रेड होना है, तो सेकंड अपग्रेड की अगर हम बात करें तो जो है डिस्प्ले, अब देखो इससे पहले जो हमें छोटी डिस्प्ले देखने को मिलती थी और एक एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलती थी, बट ऐसा बताया जा रहा है कि iPhone SE 4 जेन के अंदर हमें जो डिस्प्ले है वो 6.1 इंच की देखने को मिल सकती है, जो कि एक ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल सकती है। अब ओलेड डिस्प्ले होगी तो फोन की जो डिस्प्ले वो काफी अच्छी देखने को मिल जाएगी। और रिफ्रेश रेट अगर मैं बात करूँ ना तो मैं तो अभी आपको लिख के दे सकता हूं कि आपको 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिल सकती है, अपग्रेड नहीं होने वाली, क्योंकि एक बजट का फोन है तो बजट के अंदर आपको काफी चीजें जो है कम देखने को मिलेगी, मतलब कट आउट देखने को मिल जाएगी। ये दूसरा अपग्रेड था। अब तीसरे अपग्रेड की बात करें तो वो है इसका कैमरा, जो कि रियल में हमें सिंगल कैमरा देखने को मिलेगा, बट एक कैमरा जो है अपग्रेडेड होने वाला है, क्योंकि अभी तक के जितने भी फोन की बात कर ले ऐसी वर्जन की, तो उसके अंदर में देखने को मिलता था 12 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा। बट अभी जो आईफोन 15 और आईफोन 14 प्रो और प्रो मैक्स के अंदर यूज होता था 48 मेगापिक्सल का कैमरा, वो कैमरा हमें iPhone SE 4 जनरेशन के अंदर देखने को मिल जाएगा। और ये चीज काफी हद तक फाइनल भी हो चुका है। सिंगल ही कैमरा होगा बट वो कैमरा जो है 48 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा, जो कि आईफोन 15 के अंदर भी देखने को मिलता है और उसके अपर मॉडल की बात करें तो उसमें तो देखने को मिल ही जाता है।
तो ये था इसका तीसरा अपग्रेड। तो अगर बात करें ना फोन के रियर कैमरे से वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी के लिए, तो आप 4K में आराम से 60 एफपीएस पे शूट कर लोगे, कोई भी दिक्कत आने वाली है, क्योंकि आईफोन जो है अपने छोटे-छोटे मॉडल के अंदर एप्पल कंपनी जो है ये 4K वीडियो रिकॉर्डिंग देती है, तो उसके अंदर भी आपको 4K वीडियो, और हो सकता है कि आपको उसके अंदर जो एक्शन है कैमरा वो भी देखने को मिल सकता है। तो अगर ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है काफ़ी अमेजिंग हो जाएगा, क्योंकि वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी आप काफ़ी अच्छी कैप्चर कर सकते हो। अगर फ़ोन के फ्रंट की अगर बात करें तो फ़ोन के फ्रंट में ऐसा बताया जा रहा है कि हमें ट्वेल्व मेगापिक्सल का ही सिंगल कैमरा देखने को मिल सकता है। बात करें इसके नेक्स्ट अपग्रेड की, जो कि है म्यूट बटन। तो अभी तक की अगर हम बात कर ले तो आईफोन 15 और 15 प्लस तक की बात कर ले तो यहाँ पर हमें म्यूट स्विच बटन देखने को मिलता है, जिसको हम नीचे कर देते हैं तो म्यूट हो जाता है, ऊपर कर देते हैं तो अनम्यूट हो जाता है। बट अभी आईफोन 15 प्रो और प्रो मैक्स के अंदर जो हमें एक्शन बटन यहाँ देखने को मिला है, जिसपे हम काफी सारे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। तो ऐसा बताया जा रहा है कि हमें iPhone SE 4 जनरेशन के अंदर ये जो है हमें एक्शन बटन देखने को मिल सकता है। म्यूट स्विच बटन को वो रिप्लेस कर देगा और इसके बदले हमें एक्शन बटन देखने को मिल सकता है। तो ये भी एक बिग अपग्रेड होने वाला है फोन के अंदर। और उसी के साथ अगर हम बात करें इसके लास्ट अपग्रेड की, जो कि है इसका चार्जिंग का पोर्ट। अब चार्जिंग पोर्ट की अगर हम बात करें तो आईफोन 15 से चालू हो चुका है यूएसबी टाइप सी का पोर्ट। तो iPhone SE 4 जनरेशन के अंदर भी हमें अब लाइटनिंग पोर्ट के बदले यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिल जाएगा। और ये चीज़ फाइनल है, आप लिख के भी, मैं आपको लिख के भी दे सकता हूं कि iPhone SE 4 जनरेशन के अंदर और इसके बाद जितने भी आने वाले फ़ोन हैं उसके अंदर हमें चार्जिंग के लिए यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिल जाएगा। अब वो जो चार्जिंग यूएसबी टाइप सी का पोर्ट होने वाला है वो आपको सेकंड जनरेशन का ही देखने को मिल सकता है। ये चीज़ मैं फाइनली नहीं बता रहा, बट हाँ हो सकता है कि सेकंड जनरेशन का ही देखने को मिले, क्योंकि उसके अंदर आपको थोड़ा बहुत जो है कट आउट देखने को मिल जाएगा फीचर में। तो अभी तक के ये पांच ऐसे बिग अपग्रेड हैं और डिजाइन के अंदर चेंजेस है जो कि हमें iPhone SE 4 जनरेशन के अंदर देखने को मिल सकता है। बाकी चिप की बात कर ले तो ऐसा बताया जा रहा है कि या तो ए सेवेंटीन या तो ए सिक्सटीन बायोनिक चिप देखने को मिल सकता है हमें। बाकी देखते हैं कि फोन जब लॉन्च होगा फाइनली तो कौन सा चिप प्रोवाइड करती है कंपनी। अब उसी के बाद अगर हम बात करें इस फोन के प्राइस की कि प्राइस क्या हो सकती है, तो देखो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था और अभी भी वही चीज़ बताऊंगा, क्योंकि देखो अभी फाइनल प्राइस तो सामने निकल के नहीं आया, बट जो भी लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं और अगर हम माने लिख की तो इस फोन की जो प्राइस हमें देखने को मिल सकती है पचास से साठ हजार रुपए के अंदर अंदर, डिपेंड ऑन वेरिएंट कि आप कौन सा वेरिएंट बाय करते हो उसके हिसाब से इसकी जो प्राइस देखने को मिल जाएगी, बट पचास से साठ हजार के अंदर देखने को मिल जाएगी इसकी प्राइस। अब आईफोन 13 और उसी के साथ 14 भी इसी के अंडर आपको देखने को मिल जाते हैं। आईफोन 14 थोड़ा सा महंगा है, बट आईफोन 13 इससे काफी कम प्राइस में देखने को मिलता है। तो एक चीज मैं ऑप्शन आप पे छोड़ता हूं कि अगर आईफोन एसई जब फोर्थ जनरेशन लॉन्च होता है तो आप कौन सा फोन जो है लेना प्रेफर करोगे, मतलब कि कौन सा कंसीडर करोगे, आईफोन 13, 14 या फिर iPhone SE 4 जनरेशन। देखो ये चीज तो आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा बाय करना चाहते हो, बट फीचर्स आपको सबके अंदर देखने को मिल जाएगा। बस आईफोन 13 और 14 जो है उसके अंदर आपको डुअल कैमरा रियर में देखने को मिल जाएगा, जो कि 12 12 मेगापिक्सल के ही है और इसके अंदर आपको 48 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा। अब अगर हम बात करें इसके Launch Date की, कब तक लॉन्च देखने को मिलता है, तो देखो अभी एक लीक सामने निकल के आया जिसमें कि बताया जाता है कि iPhone SE 4 जनरेशन जो हमें 2024 के मार्च के मंथ में देखने को मिल सकता है लॉन्च इंडिया और ग्लोबली उसी के साथ। बट अभी एक लीक्स और सामने निकल गया जिसमें बताया जा रहा है कि अभी तो एप्पल ने इसकी प्रोडक्शन स्टार्ट की है और अभी इसमें काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा, जिसकी वजह से ये फोन हमें 2025 के अंदर देखने को मिल सकता है, 2025 के मार्च के अंदर देखने को मिल सकता है। तो अगर ये फोन अभी लॉन्च हो जाता है तब तो अच्छी बात है, अगर डिले होता है तो इसका जो अपडेट है आपको मेरे वीडियो के थ्रू इस चैनल पे मिलता रहेगा। वैसे आप लोगों को क्या लगता है कि जो एप्पल कंपनी है इस फोन को किस प्राइस पॉइंट पे और कब तक इंडिया के अंदर लॉन्च कर सकती है, और क्या आप लोग इसको कंसिडर करोगे बाय करना या फिर नहीं? आपका जो भी आंसर है प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। सो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, चैनल पर नया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।